हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? मैं doctor Sushil physics May I Help You channel में आपका स्वागत करता हूं। मैं पिछले 22 सालों से टीचिंग कर रहा हूं और प्यारे बच्चों, मुझे विश्वास है कि Physics को समझने में मैं आपकी निसंदेह पूर्ण रूप से आपकी हेल्प कर पाऊंगा। आजकल हम कर रहे हैं क्लास टेंथ की Physics को, जिसके अंतर्गत हम कर रहे हैं चैप्टर नंबर थ्री, जो कि है विद्युत। और पिछली क्लास में हमने इससे रिलेटेड आपको कुछ चीजें पढ़ाई थी, आज वहीं से टॉपिक को आगे कंटिन्यू कर रहे हैं। और आज का हमारा टॉपिक है जो कि है वैद्युत विभव तथा विभवांतर। अब बात आती है कि आखिर वैद्युत विभव होता क्या है। हमने पिछली क्लास में आपको विद्युत धारा के बारे में समझाया था। विद्युत धारा क्या होती है? विद्युत धारा होती है, हमने कहा था आवेशों का प्रवाह। जब कोई आवेश किसी चालक के एकांक परिच्छेद से या अनुप्रस्थ परिच्छेद के एक सिरे से दूसरे सिरे तक जाते हैं तो आवेशों के इसी प्रवाह को हम कहते थे विद्युत धारा। अब प्रश्न यह आता है कि आवेश आखिर क्यों चलते हैं, एक सिरे से दूसरे सिरे तक जाते क्यों हैं? अब प्रश्न, मूल प्रश्न यह है, क्योंकि आप किसी चालक तार को, हम कहते हैं चालक तार में विद्युत धारा बहती है, आप किसी चालक तार को ऐसे पकड़ के अपने हाथ में उसके दोनों सिरे ले लें, एक चालक तार का टुकड़ा लीजिए कॉपर का या एल्युमिनियम का या लोहे का, आप हाथ में इसको ऐसे पकड़ लीजिए, आप देखते हैं आपको कोई विद्युत का झटका नहीं लगता, आपको कोई विद्युत का आभास नहीं होता, विद्युत धारा उसके प्रवाह का कोई आभास नहीं होता। लेकिन यदि आपका कहीं पर कोई एक चालक तार किसी स्विच में लगा हुआ हो और गलती से आपका कहीं पर कोई ऐसी जगह पर जहां से तार कटा हुआ हो, उसके ऊपर कंसुलेशन हटा हुआ हो, आपका हाथ गलती से टच हो जाए तो आप देखते हैं आपको एक झटका लगता है। तो आखिर ऐसी क्या बात है कि उस चालक तार तो वही है, उसमें कोई विद्युत धारा प्रवाहित नहीं हो रही है, उसको हम पकड़ के रख रहे हैं, कोई झटका नहीं लग रहा है। और कोई तार यदि हम कह सकते हैं किसी सप्लाई से जुड़ा हुआ है, किसी प्लग से जुड़ा हुआ है, और उसका एक सिरा यदि हम गलती से हाथ से स्पर्श कर ले तो हमें झटका लगता है। इसी बात को हमें समझना है। यहां पर हम इस बात को समझने के लिए बिल्कुल एक एग्जाम्पल लेंगे। जैसे कभी आपने देखा होगा कि विद्युत धारा को आखिर बनाया कैसे जाता है। विद्युत धारा को आपने देखा होगा जो हाइड्रोलिक प्लांट होते हैं हमारे, यानी कि जो जल विद्युत परियोजनाएं जो हमारी होती हैं, जिसमें क्या किया जाता है, ऊंचाई से जल को नीचे गिराया जाता है और नीचे गिरता हुआ जल जब टरबाइंस के ब्लेड से टकराता है तो उसके घूमने से क्या होती है, विद्युत धारा उत्पन्न होती है। वहां पर हम एक हमारे पास उपकरण होता है डायनेमो, जो कि गतिज ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में क्या कर देता है, परिवर्तित कर देता है, उसका इस्तेमाल किया जाता है। तो यही इसी एग्जाम्पल को हम लेकर के चल रहे हैं। हमने कहा हमारे पास कोई एक पत्थर था, कोई एक वस्तु थी, यदि उसको मैं इस फ्लैट ऐसे किसी तल पर रख दूं किसी वस्तु को, तो आप देखते हो यह वस्तु आगे नहीं बढ़ती है, यह आगे नहीं बढ़ेगी। लेकिन यदि मैं इस वस्तु को ऐसे के बजाय किसी ऐसे पृष्ठ पर रख दूं या किसी बॉल को यहां पर रख दूं, तो क्या होता है, ये बॉल नीचे की ओर बहनी चलनी शुरू हो जाती है। यहां पर नहीं चलती है, यहां पर चलती है। तो क्यों चलती है? ये इसलिए चलती है क्योंकि यह वाला जो सिरा है यह क्षैतिज से, इस क्षैतिज से एक ऊंचाई पर है, इतनी ऊंचाई पर है, और इस वस्तु को इस ऊंचाई तक, इस बॉल को इस ऊंचाई तक ले जाने के लिए कुछ कार्य करना पड़ा होगा, और जब हमने इसको यहां छोड़ दिया तो वह कार्य उसके अंदर संचित हो जाता है, और यही कार्य इसके अंदर जब संचित होता है, जिसको हम कहते हैं ये स्थितिज ऊर्जा के रूप में संचित हो गया है, और जब यह नीचे की ओर आने के लिए स्वतंत्र हो तो ये नीचे की ओर चलना शुरू कर देता है। लेकिन हम देख रहे हैं यहां पर यदि हम क्षैतिज पे कोई बॉल रख दें, बॉल सरफेस पे पड़ी हुई है, तो वो अपने आप नहीं चलती, क्योंकि उसकी क्षैतिज तल से कुछ ऊंचाई नहीं है, उसके अंदर कोई ऊर्जा नहीं है। तो हमें यहां पर एक बात समझ में आ गई कि जब बॉल ऊपर से नीचे आई तो ऊपर से तो नीचे यहां तक आ गई, लेकिन यहां आकर के रुक गई, अब यहां से यहां नहीं चलती है। तो ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि इस स्थान की ऊर्जा क्या है, ज्यादा, और इस वाले स्थान की क्या है, ऊर्जा कम। तो ऊर्जाओं का यही जो अंतर है, यह इस बॉल को ऊपर से नीचे आने के लिए क्या कर रहा है, प्रेरित कर रहा है। बॉल यहां की बजाय आप यहां बना ले, बात एक ही है। नीचे आने के लिए उसे प्रेरित कर रहा है, उसे धक्का लगा रहा है, उसे जोर दे रहा है, वह ऊर्जा का रूप है। तो कहीं पर भी यदि ऊर्जाओं का अंतर आता है तो वस्तुएं उच्च ऊर्जा से निम्न ऊर्जा की ओर चलना प्रारंभ करती है। क्या कहा मैंने शब्द? वस्तुएं उच्च ऊर्जा से निम्न ऊर्जा की ओर चलती हैं। तो यह तो हमने वस्तु के संदर्भ में कहा, पर हम यहां ELECTRICITY की बात कर रहे हैं। तो इसका अर्थ है कि यदि आवेश भी एक सिरे से दूसरे सिरे तक जाएगा तो कुछ ऐसा होना चाहिए कि उसकी ऊर्जा भी यदि ज्यादा हो, एक बिंदु पर ऊर्जा ज्यादा हो, दूसरे बिंदु पर ऊर्जा कम हो, तो क्या होगा, इलेक्ट्रॉन भी चलेगा। लेकिन आप इलेक्ट्रॉन को इतनी ऊंचाई पर ले जाकर के यदि छोड़ देंगे, या कोई इलेक्ट्रॉन ले जाओ और क्षैतिज से उसको इतनी ऊंचाई पर ले जाकर के छोड़ोगे तो इलेक्ट्रॉन नहीं गिरेगा नीचे की ओर। ये ध्यान रखना, इलेक्ट्रॉन नहीं आने वाला, ये नहीं आता। भाई क्यों नहीं आएगा? क्योंकि इसका द्रव्यमान इतना कम है कि इस पर पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण बल का कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। भाई वस्तुएं इसीलिए तो नीचे आती है, उनको कितनी भी ऊपर उछालो वो वापस लौट के पृथ्वी के तल पर आती है, क्योंकि पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण बल उन्हें खींच रहा है।
तो यह तो नहीं आ रही है, इलेक्ट्रॉन नहीं आ रहा है, क्योंकि इसका इतना द्रव्यमान ही नहीं है। इसका मतलब इसमें गुरुत्वाकर्षण बल का कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। तो अब बात आती है कि आखिर फिर ये आवेश क्यों चले, कैसे चले? तो यहां पर हम एक शब्द का प्रयोग करेंगे जिसे हम कहते हैं वैद्युत विभव। क्या कहेंगे? वैद्युत विभव। अब वैद्युत विभव की परिभाषा समझते हैं, क्योंकि हम दो बिंदु लेना चाह रहे हैं। मान लेते हैं मैंने एक बिंदु ये ले लिया और एक बिंदु ये ले लिया, दो बिंदु ले लिए, एक बिंदु ए ले लिया, दूसरा बिंदु बी ले लिया। तो जैसे हमने यहां पर कहा था ये ऊर्जा ज्यादा है, ये ऊर्जा कम है, अब हम इन दो बिंदुओं की ऊर्जाओं को निकालना चाह रहे हैं कि क्या ये समान है या ए बिंदु पर जो भी आवेश होगा उसकी ऊर्जा ज्यादा होगी और बी बिंदु पर जो भी आवेश होगा उसकी ऊर्जा कम होगी। इनमें से कौन सी बात होगी, इस चीज को ज्ञात करने के लिए हम एक एक्सपेरिमेंट करते हैं या एक परिभाषा देते हैं। हम कहते हैं यदि मैं कोई एकांक आवेश लूं, कैसा आवेश लूं, कोई मैंने एक आवेश ले लिया, यह है एकांक आवेश। कैसा आवेश था? एकांक आवेश। यह कहां पर स्थित था? मान लेते हैं ये अनंत पर था। तो एकांक आवेश को अनंत से किसी बिंदु तक लाने में, यहां से मैं कहां ले आया इसको, ए तक लाने में मुझे जितना कार्य करना पड़ेगा, क्या करना पड़ेगा? कार्य, वही इस ए बिंदु का वैद्युत विभव कहलाएगा। ए का वैद्युत विभव। तो मुझे लगता है परिभाषा समझ में आ गई होगी वैद्युत विभव की, कि एकांक आवेश को अनंत से किसी बिंदु तक लाने में किया गया कार्य उस बिंदु का वैद्युत विभव कहलाता है। यदि बिंदु ए लेंगे तो ए का वैद्युत विभव। और ठीक इसी प्रकार से बी ले लीजिए कि एकांक आवेश को अनंत से किसी बिंदु बी तक लाने में जो किया गया कार्य होगा वह क्या कहलाएगा? बी का विभव कहलाएगा। तो ए के विभव को, वैद्युत विभव को हम प्रदर्शित करते हैं वी से। ध्यान रखिएगा किससे प्रदर्शित करेंगे? वी से। तो ए का वैद्युत विभव है ए बिंदु का तो वी ए, और बी बिंदु तक लाए एकांक आवेश को तो इसका जो जितना कार्य होगा वो किसके बराबर होगा? हमने कहा वी बी के बराबर होगा। तो अब इन दोनों का यदि अंतर वी और वी बी के मान में हम क्या करेंगे? तुलना करेंगे। जिसका मान ज्यादा होगा तो इसका मतलब वह उसकी ऊर्जा क्या है? ज्यादा, और जिसका मान कम होगा उसकी ऊर्जा क्या है? कम है। इस बात को आपको ध्यान रखना है। तो यहां से हमें किसकी परिभाषा समझ में आ गई? वैद्युत विभव की, कि एकांक आवेश को अनंत से किसी बिंदु तक लाने में किया गया कार्य उस बिंदु का वैद्युत विभव कहलाता है। तो अब यदि इसको सूत्र के रूप में प्रदर्शित करें तो कैसे करेंगे? हम लिखते हैं कार्य वैद्युत विभव वैद्युत विभव बराबर होता है कार्य बटे क्या आएगा, आवेश। क्योंकि जब हमने यहां एकांक आवेश की बात कर रहे हैं तो मान लेते हैं आवेश का मान Q है, और यहां से लेके यहां तक लाने में किया गया कार्य क्या है, W, और इस बिंदु का विभव कितना है, V, तो क्या संकेत हो जाएगा, V is equal to W upon Q, इसके बराबर आ जाएगा। तो ये A बिंदु पर वैद्युत विभव को बताता है। हम क्यों ज्ञात कर रहे हैं, ध्यान रखिएगा इस बात को। वैद्युत विभव की चर्चा इसलिए कर रहे हैं कि हम ये जानना चाह रहे हैं कि आवेश क्यों चलता है। तो एक हमने सार्वभौमिक नियम आपको बता दिया कि उच्च ऊर्जा से निम्न ऊर्जाओं की तरफ ही वस्तुएं चलती हैं, चाहे वो इलेक्ट्रॉन चले, चाहे आवेश चले, चाहे कुछ भी हो, हमेशा उच्च से निम्न की तरफ चल रही है। तो हमने यहां पर जो ऊर्जा का जो रूप ले रहे हैं वो वैद्युत विभव के रूप में ले रहे हैं। तो हमने कहा किसी बिंदु का वैद्युत विभव जो होगा V is equal to W upon Q के बराबर होगा। यहां पर यदि मात्रक लेना चाहें तो V का जो मात्रक होता है वो होता है वोल्ट, W का मात्रक हम जानते हैं जूल, और Q क्या होता है, आवेश का मात्रक क्या होता है, कूलाम। तो V का मात्रक आप जूल बटे कूलाम लीजिए या फिर आप वोल्ट लीजिए, एक ही बात है। अब यदि यहां से एक वोल्ट की परिभाषा लेनी हो तो एक वोल्ट, एक जूल, एक कूलाम। तो बड़ी आसान हो गई परिभाषा कि एकांक आवेश को या एक कूलाम आवेश को अनंत से, हम कह सकते हैं कि अनंत से बोल लीजिए या फिर कह सकते हैं कि एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक लाने में यदि एक जूल कार्य करना पड़े तो हम कहेंगे उन दो बिंदुओं के बीच का जो विभव होगा या विभवांतर होगा वो कितना होगा, एक वोल्ट के बराबर होगा। यदि आप बिल्कुल इसको वैद्युत विभव के रूप में परिभाषित करना चाह रहे हैं तो फिर इसी परिभाषा को मैं एक नए रूप में आपको बोल रहा हूं। मैं कहता हूं कि यदि एक कूलाम आवेश को अनंत से किसी बिंदु तक लाने में किया गया कार्य एक जूल के बराबर हो तो इस बिंदु का, जिस बिंदु पर हम आवेश लाए उसका जो विभव होगा वो एक वोल्ट के बराबर होगा। काफी आसान परिभाषा। आप कोशिश कीजिए कि परिभाषाओं को अपने आप सूत्रों की सहायता से बनाइए, कठिन नहीं है। एक बार आप शुरुआत करेंगे तो आप देखेंगे सब में एक ही बातें आ रही हैं, कोई अलग-अलग चीजें नहीं आती। तो आपको एक वोल्ट की परिभाषा समझ में आ गई। अब बात आती है कि आखिर इस वैद्युत विभव को नापते कैसे हैं। तो नापने से पहले हम समझते हैं एक और शब्द को जिसे हम कहते हैं विभवांतर।
विभवांतर। इसका अर्थ है कि विभव का अंतर, जिसे हम कहते हैं पोटेंशियल डिफरेंस। विभव का अंतर है, जैसे मैंने यहां दो बिंदु लिए, ए बिंदु लिया ए, दूसरा बिंदु लिया बी। ए बिंदु पर अनंत से एकांक आवेश को लाया तो इस बिंदु का विभव कितना हो गया वी ए। फिर बी बिंदु पर मैं अनंत से एकांक आवेश को लाया तो इस बिंदु का विभव मैंने नोट किया तो ये हो गया वी बी। अब इन दोनों का अंतर क्या कितना होगा, तो मान लिया मैंने कि वी ए का मान बड़ा है वी बी से। तो यदि वी ए का मान वी बी से बड़ा है, कैसे पता चलेगा आपको बड़ा है? यदि आपको वी ए पर इस ए बिंदु तक एकांक आवेश को लाने के लिए ज्यादा काम करना पड़ रहा है अपेक्षाकृत किसके, बी बिंदु तक एकांक आवेश को लाने के लिए किए गए कार्य की तुलना में, तो अब हम कहेंगे कि वी ए का मान बड़ा होगा वी बी से। तो अब हमने कहा इन दो बिंदुओं का विभव एक का वी ए और दूसरे का वी बी है। अब यहां पर हम देखिए एक और नई बात कह रहे हैं। मैं कह रहा हूं आवेश को मैं बी से लेकर के आ रहा हूं कहां तक, ए तक। कितने आवेश को, एकांक आवेश को बी से ए तक ला रहा हूं, अब अनंत से नहीं ला रहा हूं। तो हम कहते हैं कि एकांक आवेश को किसी एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में किया गया कार्य क्या कहलाता है, उन दो बिंदुओं के बीच का विभवांतर कहलाता है। दोबारा परिभाषा रिपीट कर रहा हूं, आप लिखिए जरूर इसको कि, कि एकांक आवेश को किसी एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में किया गया कार्य उन दोनों बिंदुओं के बीच का क्या कहलाएगा, विभवांतर कहलाता है। तो विभवांतर हम क्या कह सकते हैं, विभवांतर हम क्या लें, यानी कि V A minus V B बराबर वी ए का मान हम क्या लें कि यहां तक लाने में किया गया कार्य क्या है डब्ल्यू ए, और यहां तक लाने में किया गया कार्य क्या है डब्ल्यू बी। तो क्या हो जाएगा, एकांक वी ए का मान डब्ल्यू ए बटे एक कूलाम माइनस ये हो गया डब्ल्यू बी बटे एक कूलाम, तो एक कूलाम एक कूलाम तो भाग दीजिए उतना ही आ गया। तो V A minus V B बराबर होगा W A minus W B के। इसका अर्थ हो गया विभवांतर बराबर W A minus W B के बराबर होगा, बशर्ते कितने आवेश को, एकांक आवेश को। यह भी ध्यान रखना आपने, किसको, एकांक आवेश। एकांक आवेश को एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक लाने में किया गया कार्य जो होगा वही क्या होगा, विभवांतर कहलाएगा। तो मुझे लगता है इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी। तो आप इसको एक बार नोट कीजिए, फिर हम आगे से कंटिन्यू करेंगे।
अभी हमने वैद्युत विभव तथा विभवांतर को समझा। अब हम वहीं पर हमने आपको परिभाषा बताई थी एक वोल्ट की। तो आप एक वोल्ट की परिभाषा चाहे वैद्युत विभव के रूप में दीजिए चाहे विभवांतर के रूप में दीजिए, एक ही बात है। तो हमने कहा था कि जो हमारा होता है V is equal to होता है W upon Q। तो ये एक वोल्ट होगा, ये कितना होगा, एक जूल होगा, और ये क्या होगा, एक कूलाम होगा। तो परिभाषा क्या देंगे, यदि विभवांतर के रूप में दे रहे हैं तो हम कहेंगे दो बिंदु हमने ले लिए, एक बिंदु एक बिंदु ये। तो एकांक आवेश को किसी एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में किया गया कार्य यदि एक जूल के बराबर हो तो हम कहेंगे इन दोनों बिंदुओं के बीच का विभवांतर एक वोल्ट होगा। ऐसे भी परिभाषित कर सकते हैं। दोबारा बोल रहे हैं कि यदि एकांक आवेश को किसी एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में यदि किया गया कार्य एक जूल के बराबर हो तो इन दोनों बिंदुओं के बीच का विभवांतर एक वोल्ट होगा। तो ये बात हमारे को यहां पर क्लियर आ गई। अब बात आती है कि आखिर ये जो हमारा विभवांतर है उसको नापते कैसे हैं। तो जैसे विद्युत धारा को नापने के लिए हमने कहा था कि अमीटर का प्रयोग किया जाता है, और अमीटर को किसी परिपथ में कैसे जोड़ा जाता है, श्रेणी क्रम में। ठीक उसी प्रकार से यदि हम किसी परिपथ में विभव को नापना चाह रहे हैं, विभवांतर नापना चाह रहे हैं दो बिंदुओं के बीच का, तो हम प्रयोग करते हैं वोल्ट मीटर का। तो लिखते हैं विभवांतर को, को मापने के लिए वोल्ट मीटर का, जिसे हम V से निरूपित करते हैं, वोल्ट मीटर का प्रयोग किया जाता है, प्रयोग किया जाता है। और एक बात का आपको जरूर ध्यान रखना है कि अमीटर को, धारा मापी को, धारा नापने के लिए जो हम अमीटर यूज करते हैं, जिसे हम धारा मापी भी कहते हैं, उसको परिपथ में श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है। जबकि विभवांतर नापने के लिए जो हम वोल्ट मीटर का उपयोग करेंगे उनको किसी परिपथ में हमेशा समांतर क्रम में जोड़ते हैं, दो बिंदुओं के बीच। इसे दो बिंदुओं के बीच, बिंदुओं के बीच किसमें जोड़ा जाता है, हम कह सकते हैं समांतर क्रम में जोड़ते हैं, समांतर क्रम में जोड़ते हैं। इतनी बात आपको ध्यान रखनी है। यहीं पर हम आपको बताना चाहेंगे कि जो वोल्ट होता है वह हम कह सकते हैं जैसे वोल्टेज है या एम्पियर है, ये बड़े हम कह सकते हैं मात्रक हैं। एम्पियर विद्युत धारा का मात्रक है और वोल्ट क्या है, विभव का या विभवांतर का मात्रक है। ये बड़े मात्रक हैं। तो बहुत बार हम छोटे मात्रकों का उपयोग करते हैं। तो छोटे मात्रक कौन से हुए, जैसे मिली तथा माइक्रो।
माइक्रो, इनका इस्तेमाल किया जाता है। जैसे हम कहें एक मिली एम्पियर, एक मिली एम्पियर, तो इसका अर्थ क्या होगा? एक मिली एम्पियर का अर्थ है कि दस की घात माइनस तीन एम्पियर, एक मिली एम्पियर का यह अर्थ हुआ। ठीक इसी प्रकार से एक माइक्रो एम्पियर के लिए कहें, एक माइक्रो एम्पियर की बात करें तो यह बराबर होता है दस की घात माइनस छह एम्पियर। ठीक इसी प्रकार से आप वोल्ट के पदों में भी इसे कह सकते हैं, विभवांतर के पदों में भी कह सकते हैं। एक मिली वोल्ट, एक मिली वोल्ट बराबर होता है दस की घात माइनस तीन वोल्ट के बराबर होता है। और एक माइक्रो वोल्ट, हालांकि इसकी आवश्यकता नहीं पड़ती, ये होगा दस की घात माइनस छह वोल्ट। इतना छोटा हमारा नहीं होता है। तो एम्पियर में मेनली क्या करा जाता है, इसका उपयोग किया जाता है। तो इतनी बातें हमें समझ में आ गई। अब हम वैद्युत परिपथ में कुछ संकेतों के माध्यम से हम क्या सकते हैं, उपकरणों को या उसके अवयवों को दर्शाते हैं। तो क्या संकेत का क्या अर्थ होता है, इसे समझना आवश्यक है। तो लिखते हैं वैद्युत परिपथ के लिए संकेत, वैद्युत परिपथ के लिए संकेत। सबसे पहले हम वैद्युत परिपथ में संकेत बना रहे हैं, जिसे हम कहते हैं कि बैटरी का, सेल का इस्तेमाल करते हैं। तो जब इस और ऐसे और ऐसे का प्रयोग हो कहीं पर, ऐसे और ऐसे, तो लंबा डंडा और एक छोटा डंडा, लंबा धनात्मक यानी कि सेल का धन सिरा और ये छोटा डंडा यानी कि सेल का ऋण सिरा, ये किसको प्रदर्शित करेगा, एक सेल को प्रदर्शित करता है। कहीं पर ऐसा दिखे तो समझ जाना ये एक सेल है। यदि कहीं पर ऐसा हो, पॉजिटिव नेगेटिव पॉजिटिव नेगेटिव, इस प्रकार से हो, ऐसे ऐसे हो, और फिर से हम यहां पर एक नेगेटिव बना लें, तो यह जो प्रदर्शित करेगा ये वाला हो जाएगा पॉजिटिव, ये हो जाएगा नेगेटिव, और यह प्रदर्शित करेगा बैटरी को। बैटरी हमने कहा क्या होती है, सेलों के संयोजन को, एक से अधिक सेलों को यदि आपस में जोड़ा जाता है तो उसे हम कह देते हैं बैटरी। तो कहीं पर ऐसा दिखे तो आप समझ जाना ये क्या है, बैटरी है। इसके अलावा हमने कहा था कि यदि इस प्रकार से आपको दिखाई दे तो यह है खुली कुंजी, खुली कुंजी, या हम कह सकते हैं खुला परिपथ, खुला परिपथ, यानी कि परिपथ जब क्या है, ऑफ है, तो इस प्रकार से। यदि इस प्रकार से कहीं संकेत आपको आए, बीच में डॉट मिले, तो यह है बंद परिपथ, बंद परिपथ, तो ये हमारा यानी कि क्या है, ऑन है, इस प्रकार से लिख सकते हैं। इसके अलावा हमने कहा कहीं पर यदि इस प्रकार से आ जाए तो यह प्रदर्शित करेगा वैद्युत बल्ब को। किसको प्रदर्शित करेगा? वैद्युत बल्ब को प्रदर्शित कर रहा है। यदि कहीं पर कुछ ऐसा आ जाए, ऐसे ऐसे ऐसे, ये यहां पर लिखेंगे संधि, क्या है? संधि है, यानी कि जो तार हैं वो आपस में, जो चालक तार हैं वो आपस में जुड़े हुए हैं, वो एक दूसरे से संपर्कित हैं, संधि हो रही है। और यदि कहीं पर ऐसा हो, हमने कहा ये इस तरीके से हो, कहीं पर ये ऐसे आए, तो हम लिखेंगे बिना संधि वाला तार, बिना संधि का क्या लिख सकते हैं, तार लिख सकते हैं, बिना संधि का तार, ये आपस में जुड़े हुए नहीं है। इसके अलावा अभी हम थोड़ी देर में चर्चा करेंगे एक और संकेत की, जिसे हम इस प्रकार से निरूपित करते हैं। इसे हम नाम देते हैं प्रतिरोध। ध्यान रखिएगा ये क्या होता है हमारा प्रतिरोध, और इसको यहां पर आर और लिख दिया जाता है, यानी कि होता हमारा रेजिस्टेंस, इंग्लिश में से रेजिस्टेंस कहते हैं, हिंदी में प्रतिरोध कहते हैं। और कहीं पर यदि आपको ऐसा दिखे, ऐसा ही प्रतिरोध हो और साथ में एक तीर का निशान भी लग जाए, तो इसे लिख लेते हैं परिवर्ती प्रतिरोध। परिवर्ती प्रतिरोध, परिवर्ती मतलब जो परिवर्तित हो रहा है, जो बदल रहा है, ऐसा प्रतिरोध। इसके अलावा हम यहां पर भी बना देते हैं, यदि परिपथ में कहीं आपको ऐसा दिखाई दे ए, तो इसका मतलब ये क्या है, धारामापी। धारामापी यानी कि अमीटर। और यदि कहीं परिपथ में आपको ऐसे दिखाई दे तो इसका अर्थ क्या है, वोल्ट मीटर, यानी कि विभवांतर नाप रहा है, ये विभव मापी है, आप इसे कह सकते हैं। दो बिंदुओं के बीच का विभव नापेगा कि विभवांतर कितना है। तो इन संकेतों को आपने जरूर याद रखना है, जरूर तैयार करना है, क्योंकि यदि आप ELECTRICITY पढ़ रहे हैं तो निश्चित रूप से आपको परिपथ बनाने भी पड़ेंगे, उनको समझना भी पड़ेगा और उनके में से कुछ कैलकुलेशन करके कुछ रिजल्ट भी निकालने पड़ेंगे। वो तभी आप कर पाएंगे यदि आपको इन सब संकेतों का अर्थ भली भांति पता होगा। और मजे की बात यह है कि बच्चे पढ़ते जाते हैं, केवल फॉर्मेलिटीज पूरी करते रहते हैं, ये बेसिक चीजें भी उन्हें पता नहीं होती, ट्वेल्थ में चले जाते हैं तब उनको क्या होती है, Physics कठिन लगनी शुरू होती है। तो यदि आप शुरुआत से ये चीजें अपनी तैयार करके रखेंगे तो आगे आपको कोई परेशानी नहीं होगी। तो आप इसे नोट कीजिए, फिर हम आगे कंटिन्यू करेंगे।
अब हम इस टॉपिक से रिलेटेड जो एक एग्जाम्पल आपकी बुक में दिया हुआ है उसको देख लेते हैं। उदाहरण है 12.2। इसके अनुसार 12 वोल्ट विभवांतर के दो बिंदुओं के बीच दो कूलाम आवेश को ले जाने में कितना कार्य किया जाता है। तो ये है उदाहरण 12.2। क्या कहा है इन्होंने? 12 वोल्ट विभवांतर के दो बिंदुओं के बीच कितने ले जा रहे हैं? दो कूलाम आवेश। तो वोल्टेज कितनी दे दी? 12 वोल्ट। आवेश कितना दे दिया? दो कूलाम। क्या निकालना है? ले जाने में किया गया कार्य। हम जानते हैं चूंकि V is equal to होता है W upon Q के, तो हमें तो W का मान निकालना है। तो W बराबर क्या हो जाएगा? Q की V में गुणा हो जाएगी, तो V मल्टीप्लाई Q के। तो वैल्यूज रख लेते हैं। V का मान कितना है? 12 वोल्ट, और Q का मान कितना है? 2, तो 12 दूनी 24। ये क्या है? कार्य, और कार्य का मात्रा क्या है? जूल। तो ले जाने में कितना कार्य करना पड़ेगा? 24 जूल का कार्य करना पड़ेगा। तो ऐसे करेंगे। अगला हम प्रश्न देखते हैं प्रश्नावली के, इस टॉपिक से रिलेटेड जो प्रश्न दिए हैं इसके अनुसार पहला प्रश्न है, उस युक्ति का नाम लिखिए जो किसी चालक के सिरों पर विभवांतर बनाए रखने में सहायता करती है। तो देखिए ये है प्रश्न संख्या एक। प्रश्न संख्या एक। तो विभवांतर का अर्थ है कि दो बिंदुओं के बीच के में विभव उत्पन्न कर दिया जाए, विभवांतर उत्पन्न कर दिया जाए। इससे क्या बेनिफिट होगा कि यदि कोई चालक तार से हम किसी दो इन दो बिंदुओं को जोड़ दें, इसका विभव क्या है? उच्च, और इसका विभव क्या है? निम्न। तो यहां से क्या हो जाएगी? धारा प्रवाहित होनी शुरू हो जाएगी, यानी कि आवेश प्रवाहित होने शुरू हो जाएंगे, आवेश चलने शुरू हो जाएंगे। तो इतनी बात हमारे को यहां पर समझ में आ गई। अब ऐसी युक्ति कौन सी होती है? आपने देखा होगा कि आप यदि कोई बल्ब जलाना चाह रहे हैं, मान लो आपके पास एक सेल है, एक बल्ब है और एक तार है, तो आप क्या कर सकते हो? ये आप बैटरी यूज कीजिए, ये आपके पास सेल है, ये बैटरी का धन सिरा है, ये वाला कैसे सिरा है? ऋण सिरा है। यहां से एक चालक तार लगाइए, यहां पर क्या लगा लीजिए? बल्ब लगा लीजिए, और यहां से इसको यहां पर जोड़ दीजिए। तो क्या होगा? ये बल्ब जलने लगेगा, बल्ब जल उठेगा। तो मूल रूप से आपको क्या चाहिए है? एक सेल। एक सेल जो होता है वह किन्हीं दो बिंदुओं के बीच में विभवांतर उत्पन्न करता है। तो क्या आएगा इस प्रश्न का उत्तर? सेल आएगा। आप इस बात को ध्यान रखिएगा। और साथ में यह भी बात ध्यान अपने देनी है कि कोई सेल जब विद्युत धारा प्रवाहित करता है तो इलेक्ट्रॉनों का जो प्रवाह होती है, इस बात को आप ध्यान रखना, वैद्युत धारा की दिशा इलेक्ट्रॉनों के इलेक्ट्रॉनों के प्रवाह की दिशा के विपरीत दिशा में होती है, विपरीत दिशा में में होती है। जैसे यहां बताएं हम आपको, यहां पर विद्युत धारा बहेगी तो धन टर्मिनल से ऋण टर्मिनल की ओर जब जाएगी तो धारा की दिशा ये होगी, बहने वाली धारा का मान ये होगा। लेकिन इलेक्ट्रॉन कहाँ आएंगे? इलेक्ट्रॉन धन सिरे की तरफ आकर्षित होंगे, तो इलेक्ट्रॉनों के चलने की दिशा ये वाली है और विद्युत धारा की दिशा ये है। ये किसकी दिशा है? ये वाली दिशा किसकी है? इलेक्ट्रॉनों के चलने की दिशा, चलने की दिशा। तो या हम कहें कि यदि हम एक सेल लें तो इलेक्ट्रॉन जो होते हैं, इलेक्ट्रॉन कहां जाते हैं? ऋण से धन की ओर, धन की ओर गति करते हैं, गति करते हैं। जबकि वैद्युत धारा की दिशा, वैद्युत धारा यानी कि आई की दिशा धन से ऋण की ओर होती है, ऋण की ओर होती है। तो इसी बात को, इस बात को हमने यहां पर आपको प्रदर्शित कर दिया। आप ध्यान रखिएगा, एक इंपॉर्टेंट बात है। तो हमने पहला प्रश्न समझ गए कि सिलों के बीच विभवांतर बनाए रखना है तो हमें किसकी आवश्यकता होगी? सेल की आवश्यकता होती है। अगला प्रश्न संख्या दो, यह कहने का क्या तात्पर्य है कि किन्हीं दो बिंदुओं के बीच का विभवांतर एक वोल्ट है? तो प्रश्न संख्या दो है। तो ये करें यदि इन दो बिंदुओं के बीच का विभवांतर हम कहें एक वोल्ट है तो इसका मतलब है एकांक आवेश को एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में जो कार्य करना पड़ेगा वह कितना होगा? एक जूल के बराबर होगा। क्योंकि हम जानते हैं चूंकि वन वोल्ट is equal to होता है एक वन एक जूल बटे एक कूलाम। तो यदि आपको कहे किन्हीं दो बिंदुओं के बीच का विभवांतर एक वोल्ट है, बताइए क्या अर्थ हुआ, जैसा प्रश्न में पूछ रहा है, तो इसका अर्थ है कि एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक एकांक आवेश को ले जाने में हमें एक जूल कार्य करना पड़ेगा। ये आपको लाइन लिखनी पड़ेगी। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या तीन, छह वोल्ट बैटरी से गुजरने वाले हर एक कूलाम आवेश को कितनी ऊर्जा दी जाती है? तो यह है प्रश्न संख्या तीन। तो इसने कहा बैटरी कितनी है? छह वोल्ट की, तो वोल्टेज कितनी दे दी? छह वोल्ट की बैटरी दे दी। आवेश कितना दे दिया? क्यू, एक कूलाम आवेश को कितनी ऊर्जा दी जाएगी? फार्मूला लगा लीजिए, V is equal to होता है W upon Q।
W upon Q, यानी कि यहाँ से आ जाएगा W बराबर V मल्टीप्लाई Q। तो W बराबर कितना आ जाएगा, V का मान कितना है छह और Q आवेश का मान कितना है एक, यानी कि छह कम छह यानी कि छह जूल। तो प्रत्येक एक कूलाम आवेश को छह वोल्ट की बैटरी से निकलने के लिए जो ऊर्जा मिलेगी वो कितनी होगी, छह जूल के बराबर होगी। तो इस प्रकार से हम क्या कर सकते हैं, इस प्रश्नों को हल कर सकते हैं। तो प्यारे बच्चों, यहाँ हमने समझा विभव तथा विभवांतर को समझा, काफी अच्छा और काफी बेहतरीन टॉपिक है। बिल्कुल बच्चों को ये आइडिया नहीं होता कि विद्युत धारा प्रवाह का मूल कारण क्या है। देखिए, धारा तब तक प्रवाहित नहीं होगी जब तक दो बिंदुओं के बीच में विभवांतर नहीं होगा। यदि विभव का अंतर नहीं है तो धारा तो प्रवाहित होगी ही नहीं, ये समझिए। धारा केवल तभी प्रभावित होगी जब विभवांतर ज्यादा होगा, और जितना ज्यादा विभवांतर का मान ज्यादा होगा तो समझ लीजिए धारा भी उतनी जोर से बहेगी। जब हम कहते हैं हमारे घरों में 220 वोल्ट की सप्लाई आ रही है, तो इसका अर्थ है कि दो बिंदुओं के बीच में 220 वोल्ट का अर्थ है कि एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक यदि आप एकांक आवेश को ले जाओगे तो 220 वोल्ट आपको जूल कार्य करना पड़ेगा, और बहुत ज्यादा है इतना कार्य। इसीलिए गलती से आपका उन तारों पर यदि हाथ लग जाए तो आपको जोर का झटका लग जाता है। तो अब सोचिए, अब दूसरा आप बात कीजिए, एक सेल की बात कर ले लीजिए। आप एक पेंसिल सेल लीजिए, पेंसिल सेल के धन और ऋण सिरों के बीच का जो वोल्टेज का डिफरेंस होता है वो 1.5 वोल्ट होता है। आप उसमें एक तार लगाइए, उस तार को हाथ से छूइए, आपको कोई झटका नहीं लगेगा, क्योंकि वो वोल्टेज क्या है, कम। और जो घरों में सप्लाई आ रही है वो वोल्टेज कितनी है, 220 वोल्ट। तो दोनों में बहुत अंतर है, इसलिए वो झटका मारती है घर की सप्लाई, और वो जो हम सेल बना रहे हैं वो झटका नहीं मारता। इस प्रकार से इसे समझ सकते हैं। तो प्यारे बच्चों, आप इन्हें नोट कीजिए, और यदि आपके कहीं पर कोई डाउट हो तो आप निसंकोच कमेंट बॉक्स में लिखिए, जिसका मैं समय रहते आपको जवाब दे पाऊं। तो फिर मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए गुड बाय।